हेलो फ्रेंड, Puja के kitchen में आपका स्वागत है। I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, आज मैं बनाने जा रही हूँ कढ़ी चावल। तो देखिए, मैंने यहाँ पे बेसन ले लिया है, ये चने का बेसन है और इसमें मैं ऐड करूँगी हल्दी, थोड़ा सा नमक भी ऐड की हूँ। अब मैं इसमें जीरा ऐड कर रही हूँ। अब मैं इसमें पानी डालकर इसका घोल बना लेती हूँ। तो देखिए, बहुत अच्छे से बन चुका है। कढ़ाई मैंने पहले से ही चढ़ा दी थी ताकि तेल गर्म हो जाए। और मैंने यहाँ पे कट कर लिया है लहसुन, हरी मिर्च, प्याज एंड दो आलू कट किए हैं। तो देखिए फ्रेंड, तेल गरम हो गया था, मैंने इसमें पकौड़े डाल दिए हैं। डालते समय का वीडियो इसलिए नहीं है क्योंकि मेरे एक हाथ में फ़ोन है और दूसरे हाथ से मैं काम कर रही हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड, कितने अच्छे से पकौड़े फूल रहे हैं। एक तरफ बहुत अच्छे से पक गया है, दूसरी तरफ अभी पक रहा है। तो फ्रेंड, ये देखिए पक चुका है एंड अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। देखिए, मेरी दूसरी घानी भी तैयार हो गई है, इसको भी मैं निकाल लेती हूँ। तो देख सकते हैं कितना अच्छा कलर लग रहा है इसका। अब मैं यहाँ पे ऑयल चढ़ा दी हूँ, इसमें डाली हूँ जीरा, तड़का लगा रही हूँ मेथी से, इससे स्वाद बढ़ जाता है। एंड आप curry patta भी ऐड कर सकते हैं। इसमें मैंने लहसुन ऐड कर दिया, इसको थोड़ा पका लेते हैं। अब मैं ऐड कर रही हूँ प्याज इसमें, इसको भी चला लेते हैं अच्छे से। हरी मिर्च ऐड कर दिए हैं। एंड फ्रेंड, मेरी एक रिक्वेस्ट है, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपका सपोर्ट बहुत ही ज़रूरी है। अब मैंने इसमें दो आलू जो काटे थे उसको ऐड कर दिए हैं। अब मैं इसको पका लेती हूँ। आप भी फ्रेंड इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि ये बिल्कुल ही simple है और टेस्टी भी लगेगा। तो देखिए, यहाँ पे जो बेसन बचा था उसमें मैंने पानी डाल दिया है और यहाँ पे मैंने दही लिया हुआ है, इसको थोड़ा फेंट लेते हैं, थोड़ा ये और लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। तो देखिए, यहाँ पे आलू प्याज सब पक गया है, इसमें मैं पानी डाल दे रही हूँ। बहुत ही अच्छा कलर आया हुआ है। अब इसको थोड़ा सा चला लेते हैं और कढ़ी में यही मेन होता है कि इसको चलाते रहिए। अब इसमें मैंने हल्दी ऐड कर दिया है, इसको मिला लेते हैं। अब मैं इसमें दही ऐड कर दे रही हूँ। दही आप अपने हिसाब से जितनी क्वांटिटी में लेना है ले सकते हैं। एंड अब मैं इसमें ऐड करूँगी नमक, और मैंने यहाँ पे लाल मिर्च थोड़ा सा पहले से ऐड कर दिया था। अब इसको मिला लेते हैं एंड इसको चलाते रहिए चलाते रहिए चारों तरफ से अच्छे से।
अब मैं इसमें जो पकौड़े बनाए थे उसको ऐड कर देती हूँ। एंड फ्रेंड, आप आम की जो खटाई होती है उसको भी इसमें ऐड कर सकते हैं, इससे और खट्टा खट्टा स्वाद आएगा और कढ़ी अच्छी लगेगी। इसको मैं ढक दे रही हूँ, दस मिनट पकाऊंगी इसको। और फ्रेंड, बीच बीच में इसको आप चलाते रहिए, नहीं तो ये नीचे से पकड़ने लगता है। तो देख सकते हैं कितना अच्छे से बॉयल हो रहा है, देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। अब मैं इसमें हरी धनिया ऐड कर देती हूँ। तो फ्रेंड, यहाँ पे मेरा कढ़ी रेडी है। अब मैं चलती हूँ खाने। तो देखिए, मैंने अपना खाना थाली में निकाल लिया है। And friend, thank you so much मेरा वीडियो देखने के लिए। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी कढ़ी की रेसिपी कैसी लगी। Thank you.